नमस्कार, मैं प्रज्ञा धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश के अब तक के प्रमुख खबरों को। ब्रिक्स और ग्रीस का दौरा खत्म कर सुबह सुबह बेंगलुरु पहुंचे पीएम मोदी ने कुछ सेकंड पहले ही वह ऐलान किया था जिसने हर वैज्ञानिक का चेहरा खिला दिया था। यह ऐलान था chandrayaan 3 की कामयाबी के नामकरण का। पीएम मोदी ने वैज्ञानिकों को बधाई देते हुए जैसे ही 23 अगस्त को हर साल नेशनल स्पेस डे के तौर पर मनाने के लिए ऐलान किया, पूरा हॉल मानो जोश से भर गया। पीएम मोदी ने कहा कि भारत ने इसी दिन चांद पर तिरंगा फहराया है, इसलिए इस दिन को अब नेशनल स्पेस डे यानी राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाया जाएगा। अगर आपको भी यही लगता है कि विराट कोहली वर्ल्ड क्रिकेट के सबसे फिट खिलाड़ी हैं तो ठहरिए, शायद आप गलत सोच रहे हो, क्योंकि अब टीम इंडिया में नया फिटनेस किंग आ चुका है। एशिया कप और वर्ल्ड कप से पहले बेंगलुरु के अलूर में हो रहे भारतीय टीम के कंडीशनिंग कैंप में शुभमन गिल ने विराट कोहली को पछाड़ दिया है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो तेईस साल के शुभमन ने योयो टेस्ट में अठारह दशमलव सात का स्कोर निकाला है, जबकि विराट कोहली का स्कोर सत्रह दशमलव दो ही था। अपने बयानों के लिए चर्चा में रहने वाले समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक बार फिर विवाद बयान दिया है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने शुक्रवार को खालिस्तान की मांग को एक तरह से हवा दे दी। स्वामी प्रसाद ने कहा कि अगर हिंदू राष्ट्र की बात होगी तो खालिस्तान की मांग क्यों नहीं होगी। सामाजिक न्याय के प्रणेता वीपी मंडल के जयंती के अवसर पर आयोजित समारोह के बाद मीडिया से बात करते हुए स्वामी प्रसाद मौर्य ने कहा कि जब कभी भारत हिंदू राष्ट्र नहीं था तो अब कैसे होगा। कहा कि हमारा भारत पंथ निरपेक्ष विचारधारा पर आधारित है, अगर हिंदू राष्ट्र की बात होगी तो खालिस्तान की मांग क्यों नहीं होगी। देश के सबसे हाईटेक दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे सुविधाजनक और वाहनों को रफ्तार देने से ज्यादा हादसे का एक्सप्रेसवे बन गया है। एनएचएआई का दावा है कि यह expressway traffic management system artificial intelligence तकनीक से लैस है, जो तुरंत ट्रैफिक नियमों को तोड़ने वाले वाहनों की पहचान कर उनके चालान फोन पर भेज देगा। बावजूद इसके यह सिस्टम धरातल पर बेकार साबित हो रहे हैं। नूंह जिले की सीमा से गुजरने वाले दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर आए दिन दर्जनों वाहन कतार से खड़े रहते हैं, जो न केवल ट्रैफिक नियमों को तोड़ने का काम कर रहे हैं बल्कि बड़े हादसों का भी कारण बन सकते हैं। केरल के एक निजी स्कूल में मासिक फीस जमा न करने पर छात्र को फर्श पर बैठाकर टर्म परीक्षा देने के लिए मजबूर किए जाने का मामला सामने आया है। समाचार वेबसाइट एनडीटीवी में प्रकाशित एक रिपोर्ट के अनुसार स्कूल प्रबंधन परिवार के आरोप से सहमत था, क्योंकि उसने स्वीकार किया था कि फीस भुगतान में देरी के लिए छात्र को फर्श पर बैठाना प्रिंसिपल की गलती थी। छात्र के परिवार के अनुसार परीक्षा के दौरान हॉल में आए प्रिंसिपल ने उन छात्रों से खड़े होने के लिए कहा था जिनकी फीस जमा नहीं हुई थी। सोशल मीडिया पर सामने आए एक वीडियो में उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरपुर नगर के एक निजी स्कूल के शिक्षक ने अपनी क्लास के बच्चों को एक एक करके एक आठ वर्षीय मुस्लिम छात्र को थप्पड़ मारने का निर्देश देते नजर आ रही हैं। चालीस सेकंड के इस वीडियो में क्लास का बच्चे पीड़ित छात्र को मारते हैं और शिक्षक उन्हें प्रोत्साहित करती दिखती हैं। वीडियो पर प्रतिक्रिया देते हुए डीएसपी रविशंकर ने मीडिया को बताया कि वायरल वीडियो मंसूरपुर थाना क्षेत्र के पास खुब्बापुर गाँव के एक घर में संचालित होने वाले स्कूल का है और स्थानीय पुलिस इसकी जाँच कर रही है।
मणिपुर सौ दिन से अधिक समय से जारी हिंसा के बीच सुप्रीम कोर्ट ने हिंसा से जुड़े 27 सीबीआई मामलों को असम ट्रांसफर कर दिया है। द हिंदू के अनुसार इनमें हिंसा के दौरान महिलाओं के खिलाफ हुए अपराध के केस भी शामिल हैं। सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ की अगुवाई वाली पीठ ने यह आदेश केंद्र और जांच एजेंसी की ओर से पेश सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता के आवेदन पर दिया। मेहता का कहना था कि न्यायिक अधिकारी किसी न किसी आदिवासी समुदाय से संबंधित हो सकते हैं और प्री ट्रायल सुनवाई में राज्य में हंगामा हो सकता है। इस पर सीजेआई का कहना था कि वे सरकार से नहीं बल्कि गुवाहाटी हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश से प्री ट्रायल जजों को नामित करने के लिए कह रहे हैं। मीडिया निकायों ने कहा कि कश्मीर के स्वतंत्र मीडिया संस्थान द कश्मीर वाला की वेबसाइट और सोशल मीडिया हैंडल को मनमाने ढंग से ब्लॉक कर देना हमारे लोकतांत्रिक राष्ट्र में प्रेस और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की स्थिति पर गंभीर सवाल उठाना है। रिपोर्ट के अनुसार press club of India, Indian women press corps, press association, Delhi union of journalist, editors guild of India और वर्किंग न्यूज कैमरामैन एसोसिएशन ने गुरुवार चौबीस अगस्त को एक बयान जारी कर वेबसाइट एक्सेस और सोशल मीडिया हैंडल को फौरन बहाल करने की मांग की है। उन्होंने स्वतंत्र मीडिया आउटलेट गांव सवेरा के सोशल मीडिया हैंडल ब्लॉक करने का भी निंदा की है। उत्तर प्रदेश गुंडा नियंत्रण अधिनियम 1970 और उत्तर प्रदेश गैंगस्टर और असामाजिक गतिविधियां अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के प्रावधानों के नियमित उपयोग पर कड़ी नाराजगी जताते हुए इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा कि इन कानूनों का उपयोग सबसे मनमाने तरीके से किया जाता है। अदालत ने जिला मजिस्ट्रेट को इस अधिनियम द्वारा प्रदत्त असाधारण और असामान्य शक्तियों का प्रयोग करने से पहले पूरी सावधानी बरतनी चाहिए, लेकिन हम देख रहे हैं कि इस अधिनियम के प्रावधानों का बड़े पैमाने पर दुरुपयोग हो रहा है। दिल्ली हाईकोर्ट ने कहा है कि मातृत्व लाभ उस महिला की पहचान और गरिमा का एक मौलिक और अभिन्न अंग है जो बच्चों को जन्म देना चाहती है, जबकि एक संविदा महिला कर्मचारी भी मातृत्व लाभ अधिनियम के तहत राहत की हकदार है। एनडीटीवी में प्रकाशित एक रिपोर्ट के मुताबिक जस्टिस चंद्रधारी सिंह ने गुरुवार चौबीस अगस्त को जारी एक आदेश में कहा कि काम का माहौल बिना किसी बाधा के निर्णय लेने के लिए पर्याप्त अनुकूल होना चाहिए और यह सुनिश्चित करना चाहिए कि एक महिला जो करियर और मातृत्व दोनों को चुनती है उसे कोई एक निर्णय लेने के लिए बाध्य नहीं होना पड़े। Commission for air quality management के आदेश पर एक अक्टूबर से शहर में डीजी सेंटो का संचालन पूरी तरह से बंद हो जाएगा। वहीं जनरेटर चल सकेंगे जो बायो या पीएनजी फ्यूल वाले हैं। इससे अक्टूबर से पैंतीस हजार के करीब डीजी सेंटो का संचालन नहीं हो सकेगा। ये सेट हाईराइज सोसाइटियों, उद्योगों, मॉल और अस्पतालों में चल रहे आंकड़ों से अनुसार करीब पंद्रह से बीस हजार के करीब डीजी सेट का कन्वर्ट कराने के आवेदन पेंडिंग पड़े हैं। इनको बदलने के लिए चुनिंदा एजेंसियां हैं जहां से देरी हो रही है। एजेंसियां सी क्यू एम से सर्टिफाइड है। पंजाब के राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित द्वारा उनके सवालों का जवाब न देने पर राष्ट्रपति शासन लगाने की सिफारिश करने की चेतावनी देने के दिन बाद पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने शनिवार को कहा कि वह पहले ही 16 में से 9 सवालों का जवाब दे चुके हैं। मुख्यमंत्री ने मीडिया को बताया, शुक्रवार को राज्यपाल ने पंजाब के शांतिप्रिय लोगों को धमकी दी कि वह लोग राष्ट्रपति शासन लगा देंगे। राज्यपाल ने कानून व्यवस्था पर सवाल उठाए हैं। जब से हमारी सरकार आई है बहुत सारे काम हुए हैं। सिर्फ अगस्त में इकतालीस किलोग्राम हेरोइन जब्त की गई। अब तक सात सौ तिरपन गैंगस्टरों को गिरफ्तार किया गया है। सात सौ छियासी हथियार और वाहन जब्त किए गए हैं। कानून व्यवस्था पूरी तरह नियंत्रण में है।
प्रधानमंत्री Narendra modi ने G-20 समिट को लेकर दिल्ली वासियों से मेहमानों का अद्भुत और शानदार स्वागत करने की अपील करते हुए उन्हें होने वाली असुविधाओं के लिए अभी से ही माफी मांग ली है। प्रधानमंत्री ने कहा कि G-20 का मेजबान तो पूरा भारत है, लेकिन मेहमान तो दिल्ली आ रहे हैं, इसलिए दिल्ली वासियों पर अहम जिम्मेदारी है। G-20 समिट के कारण दिल्ली के लोगों को होने वाली असुविधाओं के लिए पहले से ही क्षमा मांगते हुए कहा कि जब इतनी बड़ी मात्रा में विश्व से मेहमान आएंगे तो कुछ तो असुविधा होगी ही। अपने घर में भी जब मेहमान आते हैं तो घर वाले मेहमानों को बैठाते हैं और खुद साइड में बैठ जाते हैं। प्रधानमंत्री Narendra modi ने शनिवार को यहां घोषणा की कि chandrayaan 3 मिशन के लैंडिंग पॉइंट को शिव शक्ति पॉइंट के नाम से जाना जाएगा। पीएम ने कहा कि भारत ने उस टचडाउन पॉइंट का नाम शिव शक्ति पॉइंट रखने का फैसला किया है, जहां विक्रम लैंडर ने चंद्रमा पर सॉफ्ट लैंडिंग की थी। चंद्रमा का शिव शक्ति पॉइंट हिमालय से कन्याकुमारी तक एकता का प्रतीक होगा। उन्होंने रेखांकित किया कि शिव शक्ति पॉइंट भावी पीढ़ियों को मानवता के कल्याण के लिए विज्ञान के उपयोग की दिशा में प्रेरित करेगा। chandrayaan 2 के चिन्ह जहां कहीं भी हैं वह बिंदु तिरंगा पॉइंट कहलाएंगे। हमें यह सीख देगा कि कोई भी विफलता आखिरी नहीं होती है। प्रवर्तन निदेशालय ने शनिवार को कहा कि उन्होंने भुवनेश्वर के ज्योति ट्रेडिंग एंड कंपनी के मालिक ज्योति रंजना बेउरा उर्फ गोल्डन बाबा द्वारा अपराध की आय के रूप में अर्जित एक दशमलव पाँच तीन करोड़ रुपए की संपत्ति कुर्क की है। ईडी ने उड़ीसा में व्यवसायियों को पाँच दशमलव पाँच शून्य करोड़ रुपए का ऋण प्रदान करने में उनके द्वारा की गई धोखाधड़ी के संबंध में गोल्डन बाबा के खिलाफ पीएमएलए जांच शुरू की। इस संबंध में पहले उनके खिलाफ ईओडब्ल्यू भुवनेश्वर द्वारा एफआईआर दर्ज की गई थी। बाद में उन्होंने आरोप पत्र भी दायर किया। प्रधानमंत्री Narendra modi ने कहा कि chandrayaan 3 मिशन की सफलता के साथ भारत अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी में एक वैश्विक नेता के रूप में उभरेगा और इस क्षेत्र में प्रगति से देश को दो हज़ार सैंतालीस तक एक आधुनिक विकसित राष्ट्र के रूप में उभरने में मदद मिलेगी। उन्होंने राष्ट्रीय अंतरिक्ष एजेंसी के वैज्ञानिकों का जिक्र करते हुए कहा कि इस मिशन को पूरा करने के लिए आपके पास लोगों का विश्वास और धरती मां का आशीर्वाद है। युवा चुनौती के लिए तैयार है। पिछले चार वर्षों में अंतरिक्ष विज्ञान के क्षेत्र में चार स्टार्टअप हुए हैं। वर्तमान में यह संख्या एक सौ पचास हो गई है। तमिलनाडु के मदुरै रेलवे स्टेशन पर शनिवार को एक यात्री में आग लगने से कम से कम नौ लोगों की मौत हो गई और बीस घायल हो गए। रेलवे सूत्रों ने आईएएनएस को बताया कि यह घटना शनिवार तड़के लखनऊ रामेश्वरम एक्सप्रेस में हुई। सूत्रों ने बताया कि सभी मृतक उत्तर प्रदेश के थे और रामेश्वरम तीर्थ यात्रा पर जा रहे थे। प्रभावित कोच में पचपन यात्री थे, जिसे शुक्रवार को नागरकोइल में जोड़ा गया था। आईएएनएस को बताया गया कि खाना पकाने के लिए अवैध रूप से कोच के अंदर ले जाए जा रहे गैस सिलेंडर में विस्फोट के कारण आग लगी। आगामी नौ और दस सितंबर को दिल्ली में G-20 नेताओं के शिखर सम्मेलन से पहले पीएम मोदी ने बिजनेस टुडे के साथ चालीस मिनट की एक्सक्लूसिव बातचीत की। इस इंटरव्यू में पीएम मोदी ने भारत के समक्ष उन अवसरों पर बात की जिन्हें उन्हें वैश्विक मुद्दों को सुलझाने में मदद मिली। इस तरह से देश का डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर दुनिया के लिए आकर्षण का केंद्र बन गया है। भारत में मैन्युफैक्चरिंग हब बनने की क्षमता समेत कई और मुद्दों पर पीएम मोदी ने खुलकर बात की। उन्होंने कहा कि मैं चाहता हूं कि मेरे साथ ही नागरिकों को विकसित देश जैसे अच्छी सुविधा मिले। दुनिया आज भारत की ताकत को पहचान रही है। वे यहाँ आ रहे हैं क्योंकि यहाँ उनकी कंपनी, उनके उत्पाद और उनके मुनाफे के लिए अच्छा है।
सीमा सुरक्षा बल यानी बीएसएफ ने एक सोना तस्कर को हिरासत में लिया है। यह बांग्लादेश की तरफ से भारतीय सीमा में प्रवेश करने की कोशिश कर रहा था कि इस दौरान बल के जवानों की नजर इस तस्कर पर पड़ी और उसे तुरंत हिरासत में ले लिया गया। जब इसकी जांच की गई तो इसके पास से 10 सोने की बिस्किट बरामद की गई। बीएसएफ द्वारा बरामद किए गए सोने की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसकी कीमत उनसठ दशमलव छह लाख रुपए है। इसका वजन ग्यारह दशमलव छह चार किलोग्राम है। सीमा सुरक्षा बल ने इसे सोना को तत्काल ही पश्चिम बंगाल के करीबपुर कस्टम कार्यालय को सौंप दिया है। एशिया कप 2023 के लिए भारत ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का न्योता स्वीकार कर लिया है। बीसीसीआई अध्यक्ष रोजर बिन्नी और उपाध्यक्ष राजीव शुक्ला पाकिस्तान के दौरे पर आएंगे, जहां दोनों एशिया कप के तहत 4 सितंबर को लाहौर में खेले जाने वाली मैच बतौर मेहमान हिस्सा बनेंगे। इस पल को भारत पाकिस्तान क्रिकेट के रिश्तों में सुधार के तौर पर देखा जा रहा है। केंद्रीय पुलिस बलों के जवानों को सोशल मीडिया के इस्तेमाल को लेकर कड़ी हिदायतें दी गई हैं। सीआरपीएफ ने अपने जवानों से कहा है कि वे बिना जाने समझे ऑनलाइन फ्रेंडशिप न करें। इसके अलावा फोटो अपलोड करने में भी सावधानी बरतें, क्योंकि इस तरह से उन्हें हनी ट्रैप का शिकार बनाया जा सकता है। जारी किए गए लेटर में कहा गया है कि और पाया गया है कि बहुत सारे जवान अपने यूनिफॉर्म में वीडियो और फोटो अपलोड करते हैं। इसके अलावा कई लोगों को चैट मैसेज भी भेजते हैं। हरियाणा के नूंह जिले में एक बार फिर से इंटरनेट सेवा बंद कर दी गई है। इसकी वजह हिंदू संगठनों द्वारा 28 अगस्त को बृजमंडल यात्रा रद्द नहीं करना है। ऐसे में किसी भी तरह की सक्रिय स्थिति को रोकने के लिए प्रशासन ने मोबाइल इंटरनेट और बल्क एसएमएस सेवाएं को दो दिन के लिए निलंबित कर दिया है। सुरक्षा कारणों का हवाला देते हुए जिला प्रशासन ने हिंदू संगठनों को अट्ठाईस अगस्त को नूंह में बृजमंडल जल अभिषेक यात्रा निकालने की अनुमति देने से इनकार कर दिया था। chandrayaan 3 की सफल लैंडिंग के बाद ISRO का हौसला बुलंद है। ISRO अब सूर्य का अध्ययन करने के लिए एक सप्ताह के भीतर संभवतः 2 सितंबर को एक और सौर मिशन शुरू करने की तैयारी कर रहा है। आदित्य एल एक अंतरिक्ष यान का सौर कोरोना के दूरस्थ अवलोकन और एल एक पर सौर हवा के सीटू अवलोकन प्रदान करने के लिए डिजाइन किया गया है, जो पृथ्वी से लगभग 15 लाख किलोमीटर दूर है। यह बेंगलुरु मुख्यालय वाली अंतरिक्ष एजेंसी द्वारा लॉन्च किया जाने वाला सूर्य की निगरानी के लिए पहला समर्पित भारतीय अंतरिक्ष मिशन होगा। सोशल मीडिया पर अक्सर कई मजेदार वीडियो वायरल होते हैं। ऐसे में ही एक वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है, जिसमें एक लड़की कैलकुलेटर को भी फेल हो जा रहा है। अक्सर हम छोटे छोटे सवालों के जवाब के लिए भी कैलकुलेटर की जरूरत पड़ती है, लेकिन एक लड़की का वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें छोटी बच्ची मैथ्स के कठिन से कठिन सवालों को पलक झपकते सुलझा दे रही है। जिस तरह से यह बच्ची मैथ्स के सवालों को जवाब दे रही है, उसे देखकर आप दंग रह जाएंगे। ब्रिटेन की राष्ट्रीय अपराध एजेंसी के नेतृत्व में जांच के बाद ब्रिटेन में प्रतिबंधित दवाओं की तस्करी की साजिश का दोषी पाए जाने वाले भारतीय मूल के एक व्यक्ति और उसके साथी को 12-12 साल कैद की सजा सुनाई गई। सैंतीस वर्षीय संदीप सिंह राय और तिरालीस वर्षीय साथी बिल्ली हेयर एक संगठित अपराध समूह से संबंधित थे, जो मैक्सिको से कार्गो विमान पर ब्रिटेन में 30 किलो कोकीन और 30 किलो एम्फेटामिन की तस्करी के लिए जिम्मेदार थे। दोनों ने शुरू में वर्ग ए प्रतिबंधित दवाओं की आपूर्ति की साजिश के आरोपों से इनकार किया, लेकिन इस साल की शुरुआत में वॉल्वरहैम्पटन क्राउन कोर्ट में मुकदमा शुरू होने से ठीक पहले उन्होंने अपनी दलीलों को दोषी मान लिया और शुक्रवार को उसी अदालत में अपराधों के लिए सजा सुनाई गई।
कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने कहा कि पाकिस्तानी मीडिया में भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन की शानदार उपलब्धियों पर काफी टिप्पणी की गई है और इस तथ्य को लेकर दुख जताया गया है कि पाकिस्तान की अंतरिक्ष agency space and upper atmosphere research organisation की स्थापना उन्नीस सौ इकसठ के अंत में की गई थी, जबकि भारत में भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष अनुसंधान समिति की स्थापना उसके बाद उन्नीस सौ बासठ के फरवरी महीने में हुई थी, लेकिन दोनों की उपलब्धियों में जमीन आसमान का अंतर है। ISRO की सफलता के पीछे की जिस मुख्य वजह को नहीं पहचाना जा रहा है वह यह है कि नेहरू ने पहले दिन से ही आत्मनिर्भरता पर जोर दिया था, जबकि दिल्ली में कुछ आवाजें अधिक अमेरिकी भागीदारी की वकालत कर रही थी। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार को पुलिस नेतृत्व से नागरिकों को समय पर न्याय प्रदान करने और ऐसी व्यवस्था बनाने का आग्रह किया जो लोगों को उनके संवैधानिक अधिकार देने की गारंटी दे। यहाँ राष्ट्रीय सुरक्षा रणनीति सम्मेलन के समापन सत्र को संबोधित करते हुए शाह ने पुलिस को कृत्रिम मेधा सूची, नवीन प्रौद्योगिकी पर आधारित आपराधिक न्याय प्रणाली के लिए काम करने तथा फॉरेंसिक विज्ञान का इस्तेमाल करने को भी कहा। एक आधिकारिक बयान के अनुसार उन्होंने शीर्ष पुलिस नेतृत्व से देश की आंतरिक सुरक्षा समस्याओं से निपटने के अपने रुख में बदलाव लाने का भी अनुरोध किया। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi ने शुक्रवार को उत्तर प्रदेश की उस शिक्षिका के व्यवहार पर आपत्ति जताई जिसने अपने छात्रों को अल्पसंख्यक समुदाय के एक छात्र को कथित तौर पर थप्पड़ मारने के लिए कहा था। राहुल ने कहा कि स्कूल वैसे पवित्र स्थान को नफरत का बाजार बनाया जा रहा है। राहुल ने एक्स पर एक पोस्ट में कहा, मासूम बच्चों के मन में भेदभाव का जहर घोलना, स्कूल जैसे पवित्र स्थान को नफरत का बाजार बनाना, एक, एक शिक्षक देश के लिए इससे बुरा कुछ नहीं कर सकता। ये भाजपा का फैलाया वही केरोसिन है जिसने भारत के कोने कोने में आग लगा रखी है। बच्चे भारत का भविष्य है, उनको नफरत नहीं, हम सबको मिलकर मोहब्बत सिखानी है। सिंगापुर में एक भारतीय मूल के अंठावन साल की मां को जेल की सजा सुनाई गई है। महिला पर एक सरकारी अधिकारी पर हमला करने का आरोप लगा है। महिला महिला का नाम शांति कृष्णा सामी है और उस पर पहले एक लोक सेवक को जानबूझकर चोट पहुंचाने और एक लोक सेवक पर आपराधिक बल का उपयोग करने के आरोप में मुकदमे के बाद दोषी ठहराया गया है। दरअसल महिला का बेटा राष्ट्रीय सेवा के लिए रिपोर्ट करने में विफल रहा था और इसी को लेकर अधिकारी महिला के घर पर गया था। महिला को सरकारी अधिकारी को पीटने के आरोप में पच्चीस अगस्त को अठारह हफ्ते की जेल की सजा सुनाई गई है। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है सदुल्ला पलवी, नुनू गोलू कुमार, मोहम्मद फहीम, अनवर करीम खान, मोहम्मद सकीर हुसैन, बाबूलाल मरांडी, अंशु प्रिया। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार वर्तमान में भारतीय क्रिकेट में सबसे फिट खिलाड़ी कौन से हैं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।